Subscribe to our channel and press the bell icon.
अस्सलाम वालेकुम प्रिय विद्यार्थी मित्रों, आज हम दसवीं कक्षा के तीसरे पाठ Hindi Lokwani 3 Safar Ka Sathi aur Sirdard इसके इसका वाचन करेंगे और इसे समझने की कोशिश करेंगे। पहले इसे समझ लेते हैं किस विषय में दिया गया है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं। पहले इसका विषय क्या है। लोग यात्रा पर जाते हैं अपने किसी आवश्यक काम अथवा घूमने फिरने के उद्देश्य से, पर रेल यात्रा में यात्री की कभी-कभी सहयात्रियों को ऐसा व्यवहार देखने में आता है जिससे उसे सिरदर्द हुए बिना नहीं रहता। प्रस्तुत हास्य व्यंग्य निबंध में लेखक ने रेल यात्रा में मांग कर अखबार पढ़ने वालों, अनावश्यक बातें करने वालों, बिना मांगे सलाह देने वालों आदि पर करारा व्यंग किया है, तंज किया है। ये लिखा है राम नारायण उपाध्याय ने। इनका परिचय: राम नारायण उपाध्याय, जन्म 1918, खंडवा, मध्य प्रदेश। परिचय: पंडित राम नारायण उपाध्याय ये स्वतंत्रता पूर्व के लघु कथाकार है। आपकी भाषा शैली सरल, सहज और प्रभावशाली है। आपके व्यंग्य, ललित निबंध, रूपक, रिपोर्ताज, लघु कथाएं, संस्मरण आदि विध-, विधाओं में 30 से अधिक पुस्तकें प्रकाशित हुई है। आपने हिंदी भाषा के साथ साथ लोक भाषा एवं विभिन्न बोलियों के संवर्धन के लिए उल्लेखनीय कार्य किया है। प्रमुख कृतियाँ: बख्शिशनामा, धुंधले कांच की दीवार, नाक का सवाल, मुस्कुराती फाइलें, व्यंग संग्रह, मृग के छावने निबंध संग्रह, हम तो बाबुल तेरे बाग की चिड़िया, लोक साहित्य जिन्हें भूल न सका, संस्मरण आदि। अब हम यहाँ पर गद्य संबंधी जो बात है तो इसमें हमने रेल यात्रा में मांग कर अखबार पढ़ने वालों, अनावश्यक बात करने वालों, बिना मांगे सलाह देने वालों पर करारा व्यंग किया गया है। लेखक का तात्पर्य है कि हमें इन बुराइयों से बचना चाहिए। अब देखते हैं, इस पाठ का वाचन करेंगे और इसे समझेंगे कि इसमें लेखक ने किस तरह से आ, रेल यात्रा में होने वाली जो अजीबोगरीब बातें होती है उसका व्यंग किया है, मजाक उड़ाया है और उससे बचने की सलाह दी है।
चलिए शुरुआत करते हैं। मुझे अकेले यात्रा करने में आनंद आता है। इससे चलती रेल में से पैरों के नीचे से निकल जाने वाली नदी में कल्पना में डुबकी लगाने जो पास लगते हैं उन वृक्षों के निरंतर पीछे छूटते चले जाने और जो दूर है उन भागते वृक्षों का साथ निभाने में बड़ा मज़ा आता है। अब देखिए, जब आप पुल पे से रेल गुज़रती है तो नीचे अगर नदी होगी तो ऐसा लगता है कि आप नदी में डूब रहे हैं। अगर पास से कोई वृक्ष है जो आपकी रेल यात्रा के दौरान आपको छूकर गुज़र रहे हैं तो ऐसा लगता है कि आप पेड़ों को छूकर चल रहे हैं। अगर कोई पेड़ दूर की तरफ है तो ऐसा लगता है कि वो पेड़ भागकर पीछे की तरफ जा रहे हैं। यात्रा में अगर कोई साथी मिल जाए तो ऐसा लगता है कि मानो वो मेरी निगाह चुरा रहा हो। यानी अगर कोई साथी हो, कोई पहचान वाला हो तो ऐसा लगता है कि वो निगाह चुरा रहा हो। मैं किसकी ओर और एकटक निहारता हूँ, किसे देखकर नाक भौं सिकोड़ता हूँ और कौन मेरे एकांत क्षणों का अंतरंग साथी है, इन सब बातों पर कोई निगाह रखे ये मुझे कतई पसंद नहीं। यानी यहाँ पर पंडित राम नारायण उपाध्याय कहते हैं कि उन्हें निगाह चुराने वाले या एक टुक देखने वाले, नाक भौं सिकोड़ने वाले ऐसे लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं है। कभी-कभी जब रेल की खिड़की से बाहर झांक कर दूर के दृश्य, किसी प्राकृतिक मनोरम दृश्य को देखना चाहता हूँ, जैसे सूर्योदय और सूर्यास्त, तभी मेरी दृष्टि उचट कर किसी वृक्ष की डाली पर पाँव टिकाए बच्चों को देखने में जा उलझती है। तब कैमरे के हिल जाने की तरह सारा दृश्य गायब हो जाता है और मैं सोचता ही रह जाता हूँ कि आखिर मैं देख क्या रहा था। अब ये एक दृश्य का जिक्र है, एक मंज़र है जिसमें खिड़की से बाहर जब ट्रेन से देखते हैं, रेल से देखते हैं तो ऐसा लगता है कि जो दृश्य है वो बहुत ही मनोहरम है। जैसे कि सूर्य सूर्योदय और सूर्यास्त यानी सूरज का निकलना और डूबना। अब ऐसा होता है कि दृष्टि जो है उचक कर अचानक अपने आँखों में आ जाती है। ऐसा कभी-कभी हम देखते हैं कि बच्चे झाड़ों पर बैठे हैं, पैर लटकाए झूल रहे हैं, लेकिन अचानक ट्रेन जब तेज़ी से रेल जल्दी तेज़ी से चलती है तो हमारे आँखों से वो ओझल हो जाते हैं। कभी-कभी मेरी दृष्टि नदी किनारे के सौंदर्य को निहारना चाहती है। इसी बीच जैसे आँख में कंकरी गिर जाए, ऐसे रास्ते में पहाड़ी के आ जाने से सारा दृश्य चौपट हो जाता है।
क्या होता है कि कभी नदियाँ अगर हम रेल से देखते हैं तो नदियाँ बड़ी सुंदर लगती है और बड़ी खूबसूरत लगती है, हम उसे निहारते हैं और अचानक कोई कंकरी आँख में आकर गिर जाए तो पहाड़ी रास्तों में तो ऐसा होता ही रहता है। धूल मट्टी के उड़ने से कंकरी आ जाती है तो सारा का सारा जो दृश्य है, जो तस्वीर है, वो चौपट हो जाती है। कभी कभी मेरा मन उच्चाकाश में उड़ने वाले पक्षियों के साथ अनंत के ओर छोर नापना चाहता है। यानी कभी कभी रेल में बैठे बैठे हमें नज़र आता है कि कुछ पक्षी उड़ते हुए चले जा रहे हैं तो हम हमें भी महसूस होता है कि हम भी उड़ें। इसी बीच रेल किसी गुफा में प्रवेश कर जाती है और तब लाचार मन को भी मन मारकर सुरंग की उस पतली लकीर में से निकल निकलने को बाध्य होना पड़ता है। यानी अगर हम उड़ते हुए पक्षी को देख रहे हैं, अचानक किसी गुफा में, किसी सुरंग में आपकी रेल चली जाए तो अंधेरा आ जाता है और अंधेरे में जो लकीर बनती है वो अंधेरे की ही लकीर होती है। वैसे मुझे बस की यात्रा कतई पसंद नहीं। उसमें ये भी ज़रूरी नहीं कि बगल में बैठने वाला आदमी हमारा मनपसंद ही हो। यानी बस की यात्रा अक्सर लोग पसंद भी करते हैं, कुछ लोग पसंद नहीं भी करते हैं। लेकिन जो बगल में बैठने वाला आदमी होता है, बाजू बैठने वाला आदमी होता है, हो सकता है कि वो पसंद वाला हो या नापसंद हो। अनेक बार तो ऐसे व्यक्ति से पाला पड़ता है जो रूठी हुई पत्नी की तरह लाख मनाने पर भी सीधे मुंह बात नहीं करता और अगर उससे प्रश्नों के ज़रिए छेड़खानी की जाए तो हाँ हूँ में जवाब देकर खिड़की से बाहर मोर लटका लेता है। यानी यहाँ पर एक व्यंग किया है, एक तंज किया है कि लेखक ने कि कभी कभी ऐसे व्यक्ति भी आ जाते हैं जो रूठी हुई पत्नी की तरह नाक भौं चढ़ाते हैं, छेड़खानी करने पर खिड़की के बाहर देखते हैं, लेकिन बात का जवाब नहीं देते, सिर्फ हूँ हाँ करते रहते हैं। कभी कभी ऐसा भी साथी मिल जाता है कि आप चाहे सुने या ना सुने, वो अपनी बात तब तक सुनाता रहेगा जब तक दो में से एक उतर न जाए। यानी कभी ऐसे भी साथी मिल जाते हैं कि वो खामखा बड़बड़ करता रहता है, बात सुनाने पर भी नहीं समझता। अब मुझे सुपर फास्ट ट्रेन के बजाय एक्सप्रेस से यात्रा करना ज़्यादा पसंद है। यानी सुपर फास्ट ट्रेन में अगर या, यात्रा करेंगे तो एक्सप्रेस में आ, करने में थोड़ा सा फ़र्क होता है, तो एक्सप्रेस की यात्रा लेखक को पसंद है। उसका कारण क्या है? उसका कारण सुपर फास्ट ट्रेन का स्वभाव उस विशिष्ट व्यक्ति की तरह होता है जो रास्ते में मिलने वाले बराबरी वालों की उपेक्षा कर बड़ों से मिलने दौड़ा जाता है। उसे आदमी से अधिक अपनी चाल पर नाज होता है, जबकि एक्सप्रेस एक एक दोस्त की तरह दूर से स्टेशन देखकर अपनी चाल धीमी कर देती है, सबको अपना हृदय में स्थान देती है और जब चलती है तो इस कदर धीरे जैसे कोई एक मित्र दूसरे से विदा ले रहा हो।
यानी सुपर फास्ट ट्रेन में लोग अपनी बराबरी वालों से ही मिलने की कोशिश करते हैं, जबकि एक्सप्रेस में लोग सब लोग एक दूसरे को पहचानते हैं, मिलते हैं और मिलकर वो क्या करते हैं, एक दूसरे को मिलकर हृदय परिवर्तन करने की कोशिश करते हैं। अपने को तो भाई साहब रेल की खिड़की में दुनिया देखने में बड़ा मज़ा आता है। अब देखिए, सभी यात्रियों को इस रेल की खिड़की से बाहर देखने में मज़ा आता है। लोग अक्सर खिड़की की जो रेल की सीट होती है उसे पकड़ने की कोशिश करते हैं। ऐसा लगता है जैसे शीशे में से डिब्बा बाइस्कोप दिखा रहा हो। यानी बाहर का जो नज़ारा देखने के लिए देखता है डिब्बे में बैठा हुआ आदमी, उसे बाइस्कोप नज़र आता है। बाइस्कोप क्या होता है? बाइस्कोप एक ऐसा पुराने ज़माने में एक ऐसा तरीक़ा था जिसमें अक्सर दूर दूर की चीज़ों की तस्वीरों के ज़रिए दिखाया जाता था। ताजमहल देख लो, पेरिस का मीनार देखो या आईफल टावर देखो, कुतुब मीनार देखो, ऐसी चीज़ें उसमें दिखाई जाती थी बाइस्कोप में। लेकिन कोई देखने दे तब तो। जैसे ही आपने पाँव रखा और अपनी सीट पर बैठे कि सामने की सीट पर बैठा यात्री आपके झोले में से झाँकते हुए अखबार की ओर देख पूछेगा, क्या मैं इसे ले सकता हूँ? यानी देखिए, ऐसे लोगों की कमी नहीं है कि अगर आपने अखबार ख़रीद के लाया तो वो अचानक पूछ लेगा, क्या मैं इसे ले सकता हूँ? भले ही आपने उस उसे अभी अभी ख़रीदा हो और उसे खोलकर पढ़ना तो दूर, पन्ने पलट कर भी ना देखा हो। ये अक्सर लोगों की आदत होती है कि वो दूसरे की लाए हुए अखबार को पढ़ने की कोशिश करते हैं ताकि वक्त आसानी से कट जाए और पैसे भी बचे। लेकिन आपके उत्तर की प्रतीक्षा किए बिना अखबार सामने वाले के हाथों में होगा। यानी आप उसे इजाज़त दे या ना दे, वो इंतज़ार प्रतीक्षा यानी इंतज़ार नहीं करता, अखबार डायरेक्ट ले लेता है। अब आपकी स्थिति मांगने वालों की हो जाएगी और आप उत्सुकता से राह देखेंगे कि समाचार पत्र अब लौटे कि तब। यानी आपकी स्थिति कैसी हो जाएगी कि आप पहले वो मांग रहा था, अब आप मांगेंगे और समाचार पत्र यानी अखबार अब वो देगा या तब देगा, आप इंतज़ार ही करते रहेंगे। तभी वे सज्जन एक जमाई लेकर उसे बेतरतीबी से मोड़ते हुए किसी दूसरे मांगने वाले की ओर इस तरह शान से बढ़ा देंगे मानो समाचार पत्र आपका नहीं, उनकी निजी संपत्ति हो। यानी वो सज्जन ने क्या किया, देखा, पढ़ा और जब उनका दिल भर गया तो बेतरतीबी से उसे मोड़ लिया और दूसरे किसी मांगने वाले को एक तरफ बढ़ा दिया, यह जैसे कि उनकी निजी संपत्ति है, उन्होंने ये ख़रीद के लाया हो। देखते देखते समाचार पत्र के पन्ने एक दूसरे से जुदा होकर पूरे डिब्बे के चक्कर काटने लगेंगे। यानी जो लेखक ने समाचार पत्र लाया था वो सब लोगों में बढ़ गए और समाचार पत्र लेखक को पढ़ने के लिए नहीं मिला। मज़े की बात यह है कि समाचार पत्र के कितने उपयोग हो सकते हैं, इसका अंदाज़ा रेल की यात्रा करते समय ही लगाया जा सकता है। यानी समाचार पत्र के कितने उपयोग है इसका पता कब लगेगा? जब आप रेल यात्रा करेंगे, लोग उसके टुकड़े टुकड़े करेंगे, कोई लेकर पढ़ेगा, कोई उसके ऊपर बैठेगा, कोई कुछ करेगा, कोई ललित निबंध के तो कोई संपादकीय के पन्ने से अपनी सीट झाड़ता नजर आएगा, कोई समाचार पत्र फैलाकर उस पर भोजन करता दिखाई पड़ेगा। बेचारे समाचार पत्र वाले ने कभी भी सोचा नहीं होगा कि उसके समाचार पत्र के इतने उपयोग हो सकते हैं। यानी कोई क्या करेगा, कोई उसका संपादकीय यानी एडिटोरियल पढ़ेगा, कोई ललित निबंध यानी छोटा मजमून पढ़ेगा, कोई उस पर समाचार पत्र को बिछाकर उस पर खाना खाएगा, कोई उसको अलग अलग तरीके से लोग उसका इस्तेमाल करेंगे और समाचार पत्र वाले को भी पता नहीं कि उसके उपयोग कैसे लोग कर रहे हैं। इन सब पर इन सब से परेशान होकर जब आप पीछे की और सिर टिकाकर कुछ क्षण आराम करना चाहेंगे, इसी बीच सामने से प्रश्न उछलेगा, कहाँ तक चल रहे हैं? यानी लोगों को इस बात की बिल्कुल परवाह नहीं है कि सामने वाला किस हालत में है। वो थोड़ा आराम करने के लिए कोशिश करें कि सामने वाला पूछने लगता है कि कहाँ तक चलेंगे। आप अनुमाने मन से कहेंगे भोपाल तक। पूछेंगे भोपाल गाड़ी कितने बजे तक पहुंचती है? सवा तीन बजे। यानी आपको सारा सवाल जवाब यही हो रहा है। उनका तर्क होगा पहले तो चार बजे पहुंचती थी। आपका फिर से आपको जवाब देना पड़ेगा हाँ टाइम बदल गया। तो बोलेंगे कि गाड़ी में तो कोई जगह चेन पुलिंग होती होगी, आज की तारीख में पहुंच जाए यही गनीमत है। यानी फिर वहाँ पर वो कुछ ना कुछ बात को आगे बढ़ाते रहेंगे। आप सोचेंगे चर्चा का अंत हुआ तभी तीर की तरह प्रश्न उछलेगा, आप हबीब हबीबगंज उतरेंगे या भोपाल? कहा हबीबगंज। पूछा हबीबगंज क्यों? कहा वहाँ से तुलसी नगर पास पड़ता है। यानी यहाँ पर इस तरीके के सवालात होते रहेंगे। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए गुड बाय।